दिल्ली के एक प्लेटफार्म पर एक ट्रेन खड़ी थी जो दो घंटे से विलंब से अपने गंतव्य स्थान तक, यानी जहां-जहां उसको जाना था वहां-वहां वो जाती, लेकिन ट्रेन अभी दो घंटे लेट थी, यानी कि विलंब थी। प्लेटफार्म पर एक यात्री जिसका नाम नीतीश था, वो अपने हाथ में टिकट लिए अपनी बोगी चेक करता हुआ धीरे-धीरे ट्रेन की पीछे की दिशा में आगे बढ़ रहा था। अचानक नीतीश को वो बोगी दिख गई जिसका उसमें कंफर्म टिकट था। उसका टिकट एसी थ्री टीयर में था। वो एसी थ्री टीयर में अपनी बोगी में अपनी सीट खोज कर जैसे ही बैठता है, बैठने के बाद काफ़ी देर हो जाती है, चूँकि ट्रेन दो घंटे विलंब से थी, तो वो बैठकर अपने मोबाइल पर, मोबाइल फ़ोन पर वीडियो देख रहा था, अपने मोबाइल को धीरे-धीरे स्क्रॉल कर रहा था, एक पे एक रील देखे ही जा रहा था कि अचानक उसकी जैसे नज़रें उठती हैं तो वो देखता है कि सामने एक लड़की जो अभी युवा अवस्था में है, लेकिन देखने के बाद उसकी एज, उसकी आयु बहुत ज़्यादा नहीं लग रही है। वो लड़की भी उस नीतीश को देखती है। दोस्तों, जो आज की कहानी है वाकई दिल को छू लेने वाली एक सामाजिक कहानी है। कहानी में आगे बढ़ेंगे, पर कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा बस छोटा सा विनम्र अनुरोध है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में लाल बेल आइकन की बटन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं ऐसी दिल को छू लेने वाली सामाजिक kahaniyan अपने चैनल पर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने में ना ही कोई मेहनत लगती है और ना ही कोई यूट्यूब चार्ज लेता है। बस आपको एक सेकंड का टाइम अपना देना होता है और चैनल को सब्सक्राइब करना होता है। हम आपके लिए इतनी मेहनत कर सकते हैं तो आपसे हम ये चाहते हैं अपनी मेहनताना के तौर पर कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिलहाल बिना आपका समय गंवाए कहानी को वहीं से स्टार्ट करते हैं जहां से हम कहानी को छोड़ के आए थे। नीतीश की जब नज़र उठती है उस लड़की के ऊपर जाती है तो वो लड़की भी नीतीश को बड़ा ध्यान से, बड़ा गौर से देखती है। कुछ देर दोनों एक दूसरे को आंखों के सहारे देखते हैं, एक दूसरे को देखते रहते हैं। कुछ देर बाद ही नीतीश से वह लड़की पूछती है कि भैया यह ट्रेन कितनी देर में चलेगी? तो लड़का कहता है नीतीश कि बेटी बहन जी, ये ट्रेन अभी एक घंटे विलंब से चलेगी, ये काफ़ी लेट हो चुकी है, किन्हीं कारणों बस, वो कारण मुझे नहीं पता है, लेकिन ये ट्रेन अभी एक घंटे लेट से चलेगी।
वो लड़की कहती है ठीक है। अब कुछ देर बाद ही दोनों आपस में एक दूसरे से फिर बातें करना चाहते हैं और इस बार जैसे ही नीतीश उस लड़की को देखता है वैसे ही वो लड़की नीतीश से कहती है कि भैया क्या आपके पास जो सिम निकालने वाला इजेक्टर होता है, पिन होती है, वो पिन है? नीतीश कहता है कि हाँ मेरे पास वो पिन है। नीतीश नीचे झुकता है, नीचे से अपना ट्रॉली बैग निकालता है और ट्रॉली बैग से एक छोटा सा किट निकालता है जिसमें उसने सिम लगाने वाला इजेक्टर रखा था। वो इजेक्टर सिम लगाने वाला उस लड़की को देता है। उस लड़की को देने के बाद वो देखता है कि लड़की एक मोबाइल ली है हाथ में और उस मोबाइल में वो इजेक्टर से एक सिम निकालती है और उसके सामने ही उस छोटे से सिम को वो चबा जाती है और अपने ही बैग से एक नया सिम कार्ड निकालती है और उस मोबाइल में डालकर अपना सिम सेट करके वो मोबाइल अपने हाथ में लेकर बार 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 उसी मोबाइल को देखे जा रही थी। नीतीश जब ये सब कुछ देख रहा था तो उससे रहा ना गया। वो लड़की से पूछता है कि बहन जी क्या हुआ, कोई समस्या है? कहीं अगर आपको फ़ोन करना हो तो आप मेरा मोबाइल ले लो, फ़ोन कर लो। तो वो कहती है कि नहीं भैया, मुझे कहीं पे फ़ोन नहीं करना है, दरअसल ये मेरा नया सिम है जो अभी किसी ने मुझे खरीद कर दिया है। जैसे ही ये बातें नीतीश सुनता है, लड़की से कहता है किसी ने खरीद कर दिया है, तो वो कहती है हाँ किसी ने खरीद कर दिया है। नीतीश से अब रहा नहीं गया। नीतीश पूछता है कि बहन जी आपको किसने ये सिम खरीद कर दिया है? तो वो लड़की कहती है कि दरअसल मेरा एक बॉयफ्रेंड है, जहाँ तक ये ट्रेन जाएगी वहाँ पर वो मुझे मिलेगा लास्ट स्टॉपेज पे ट्रेन की, उसी ने मुझे यहाँ पर अपने किसी दोस्त के माध्यम से एक सिम भेजा है। तब नीतीश बड़ा आश्चर्यचकित हो जाता है और उस लड़की से कहता है कि वो बॉयफ्रेंड आपका जिसने किसी माध्यम से आपके पास एक सिम भेजा है, उससे आपका क्या संबंध है? तो वो कहती है कि दरअसल वो यही दिल्ली में रहकर जॉब करता है और वो अब कहीं दूसरी जगह पे रहता है जहाँ पे मुझे जाना है, लेकिन मजबूरी की बात ये है कि मैं आपको पूरी चीज़ें नहीं बता सकती हूँ। अब नीतीश बड़ा सोच में पड़ जाता है, कहता है कि क्या जहाँ आप जा रही हैं वहाँ आपने अपने पिताजी से, अपने माताजी से पूछ कर जा रही हैं? तो वो लड़की कहती है कि माता पिता से अब मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे मोहब्बत है सिर्फ अपने बॉयफ्रेंड से, और उसी ने मुझे सिम दिया है और उसी ने मुझे बताया है कि फला ट्रेन पकड़ लेना, वहाँ पे मैंने तुम्हारा टिकट कर दिया है, फला बर्थ पे तुम्हारा टिकट है और तुम जाके वहाँ पे बैठ जाना और मैं तुम्हें जहाँ पे ट्रेन आएगी लास्ट स्टॉपेज पे वहाँ मिलूँगा और रिसीव कर लूँगा। नीतीश काफ़ी देर सोचता रहता है। अब लड़की धीरे धीरे उससे खुल जाती है और दिल खोल कर बातें करने लगती है। दोनों एक दूसरे से काफ़ी देर तक बातें करते हैं।
लड़की नीतीश से पूछती है कि भैया आप अपने बारे में कुछ बताइए। नीतीश कहता है कि बहन जी आप ये बहुत गलत काम कर रही हो, आप एक गलत रास्ते पर जा रही हो, बिना अपने माँ बाप को बताए हुए आप अपने बॉयफ्रेंड के पास जा रही हो। मैं आपको अपने जीवन का तजुर्बा बताऊं तो वो आपका बॉयफ्रेंड और आपका प्यार नहीं है, क्योंकि जिसको सच्चा प्यार होता है वो इतना दिमाग लगाता नहीं है, वो कभी भी इतनी चालबाजी नहीं करता है किसी किसी से सिम खरीदे फिर सिम मित्र को दिलाए और एकदम खुफिया की तरीके से ट्रैक करे कि लड़की कहाँ पहुँची है कहाँ नहीं। वो काफ़ी देर तक उसको समझाने लगता है। लड़की धीरे धीरे समझ रही थी। अब लड़की से नीतीश कहता है कि मैंने भी प्यार मोहब्बत की थी, मैंने भी लव मैरिज की है। तब लड़की आगे बढ़ के नीतीश से पूछती है, फिर भैया क्या हुआ, कैसे आपका प्यार मिला? तो नीतीश उसे बताता है कि दरअसल वो जिस मोहल्ले में रहता था उसी मोहल्ले की एक लड़की से नीतीश को प्यार हो गया था, लेकिन दोनों अलग-अलग बिरादरी से, यानी कि दोनों अलग-अलग जाति से आते थे। नीतीश की जिससे मोहब्बत और प्यार की कहानी चल रही थी, उसके घर वालों ने नीतीश को मना कर दिया कि तुम देखो गैर बिरादरी के हो, तुम्हारे यहाँ हमारी लड़की की शादी नहीं हो सकती है। और धीरे-धीरे नीतीश की प्रेमिका को, यानी नीतीश जिससे प्यार कर रहा था, उसकी शादी कहीं और तय कर दी जाती है और बाकायदा गोदभराई की रस्म भी हो जाती है, यानी मंगनी की रस्म भी अदा हो जाती है। लेकिन धीरे-धीरे जो लड़के पक्ष वाले लोग थे, नीतीश की प्रेमिका की जहां शादी हो रही थी उसके ससुराल वाले जो लोग थे वो धीरे-धीरे दहेज की मांग एक पे एक किए जा रहे थे, जो कि नीतीश की प्रेमिका के घर वालों को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था। धीरे-धीरे नीतीश की प्रेमिका ने भी कह दिया कि अब मैं ऐसे घर में शादी नहीं करूंगी जहां पे लोग बिना सोचे समझे मुंह फाड़ के दहेज मांग रहे हैं। और यह बात नीतीश को बहुत अच्छी लगी और नीतीश ने लास्ट में एक तरफा दोनों ने मिलकर शादी करने का फैसला कर लिया। अब लास्ट में घर वाले भी मजबूर थे। कुछ दिन की जद्दोजहद के बाद दोनों की शादी कर दी जाती है। अपनी पूरी प्रेम कहानी जब नीतीश उस लड़की को सुनाता है तो लड़की उत्सुकतावत नीतीश से कहती है कि भैया आगे क्या हुआ। नीतीश कहता है फिर मैं चला गया सऊदीया अरब कमाने के लिए। सऊदीया अरब दो तीन साल कमाने के बाद मुझे एक नन्ही सी प्यारी सी बेटी ने जन्म लिया।
और जब मैं सऊदी अरब से कमाकर वापस आया और जब मेरी नन्ही सी प्यारी सी बेटी मेरी गोद में आई, तो मैं एक महीने की छुट्टी सऊदी अरब से लेकर आया था कि मैं एक महीने बाद फिर से कमाने अपने परिवार वालों के लिए, अपनी बेटी के लिए फिर से विदेश चला जाऊंगा, फिर से सऊदी अरब चला जाऊंगा। लेकिन जब मेरी बेटी मेरी गोद में आई, तब मैंने ये सोचा, मैंने ये प्रण लिया, मैंने ये फैसला लिया कि एक तरफ मेरी पूरी कमाई होगी मेरे जीवन की, और एक तरफ मेरी नन्ही सी कली सी प्यारी सी बिटिया, जो कि मैं बहुत दूर रहूँगा, उसका बचपना मेरे बगैर गुजर जाएगा। ऐसी कमाई से अच्छा है कि मैं अपने परिवार को चुनूं। और नीतीश ने अपना परिवार ही चुना और वो एक महीने की छुट्टी के बाद सऊदी अरब नहीं गया। जब पूरी कहानी नीतीश ने उस लड़की को सुनाई, तब नीतीश ने उस लड़की को समझाया भी कि आज के ज़माने में परिवार से बढ़कर, चाहे वो माँ हो, चाहे वो पत्नी हो, चाहे वो बिटिया हो, चाहे वो बहन हो, उससे बढ़कर अगला कोई नहीं होता है, क्योंकि हर मुश्किल में, हर समस्या में हमारा अपने लोग या हमारा परिवार ही साथ आता है। लड़की को नीतीश काफ़ी समझाता है और धीरे-धीरे समझते समझते उन्हें बहुत सारा उदाहरण देखता है प्रेम का, प्यार का, मोहब्बत का, जिसमें वो बताता है कि लास्ट में लड़कियों के साथ प्यार करने के बाद बहुत बिरले होते हैं जो लास्ट तक मरते दम तक साथ निभाते हैं। बाकी अधिकांश केसों में लड़के लड़कियों को छोड़कर भग जाते हैं और लड़कियों का जीवन पूरा अंधकारमय, पूरा बेकार, पूरा गर्त में उनका जीवन हंसता खेलता खाता चला जाता है और वो उनको मिलता है तो सिर्फ अंधकार और बर्बादी के अलावा कुछ भी नहीं। जब नीतीश के मुंह से उस लड़की ने पूरी कहानी सुनी, कुछ ही देर बाद ट्रेन ने अपना हारन दे दिया था और ट्रेन दिल्ली का प्लेटफार्म छोड़ने वाली थी। लड़की के आंखों में आंसू आ चुके थे। उसने नीतीश से उसका फ़ोन मांगा और अपने पापा को एक कॉल की। पापा उधर से बहुत तेजी तेजी से रो रहे थे। उनकी आवाज़ आई, बेटा तुम कहाँ हो? लड़की बोली, पापा कुछ नहीं, मैं थोड़ी देर के लिए बहक गई थी, मेरा दिमाग थोड़ी देर के लिए भ्रमित हो गया था। उसने तुरंत ही उस पिन से दोबारा उस सिम को निकाल, सिम को तोड़ के उसी प्लेटफार्म की, उसी ट्रेन की उसी बोगी में फेंक दिया और नीतीश को दिल से बहुत धन्यवाद दिया। अब ट्रेन 10-15 मिनट बाद छूटने वाली थी, क्योंकि वो रेलवे स्टेशन के पास ही रहती थी। उसके पिता भी प्लेटफार्म पर आ गए थे। दोनों बाप और बिटिया एक दूसरे से गले लिपट कर काफ़ी देर तक रोते हैं। ये सब नीतीश अपनी बोगी के खिड़की से देख रहा था।
और जब उसे बर्दाश्त ना हुआ तो वो भी अपनी बोगी से प्लेटफार्म पर नीचे उतर आया। उसे अब ये परवाह नहीं थी कि ट्रेन चाहे रहे या छूट जाए, ट्रेन अभी चली जाए। दो घंटा उसने अपना व्यर्थ किया क्योंकि ट्रेन लेट थी, उसे कोई भी मलाल नहीं था। वो खुश था कि उसने एक लड़की को समय रहते लाइन पर ला दिया। दोनों के प्यार को, अगाध निश्चल प्रेम को देखकर वो भी अपने आंसू रोक ना सका। दोस्तों, समाज में चाहे वो लड़की हो चाहे लड़का हो, बहुत बार ऐसे मौके आ जाते हैं, विशेष करके युवावस्था में, जब कदम बहक जाते हैं, लेकिन सामने वाला अगर समझदार है और वो समझाने की काबिलियत रखता है, कदम खुद ब खुद लाइन पे और रास्ते पर आ जाते हैं। फिलहाल आप ये छोटी सी कहानी कहाँ से देख रहे थे और आपका इस छोटी सी कहानी के बारे में क्या कहना है, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलता हूं ऐसी एक नई कहानी के साथ आपको जल्द ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। जाते जाते बस आपसे इतना विनम्र अनुरोध एक बार फिर से कि चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।